आज हम बनाएँगे एकदम ढाबा वाली बहुत ही टेस्टी पालक पनीर की सब्ज़ी। ये सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार हुई है और मुझे पता है ये रेसिपी आपको भी बहुत पसंद आएगी। तो hello everyone, welcome to my channel. तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो पालक पनीर बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 250 ग्राम पालक के पत्ते को अच्छे से धोकर वॉश कर लिया है और अब मैंने एक साइड पानी को उबलने के लिए रखा है। मैंने उसमें एक चम्मच चीनी ऐड किया है और इससे हमारा जो पालक है वो हरा भरा रहेगा। और मैंने इसमें सारे पालक को ऐड कर दिया है और दो से तीन मिनट उबलने के बाद मैंने फ्लेम को बंद कर दिया है और अब पालक को एकदम ठंडे पानी में डाल देंगे। ये एकदम चिल्ड पानी है। तो अब मैंने सारे पालक को इस ठंडे पानी में डाल दिया है और कुछ देर के बाद मैं इसे एक छन्नी की मदद से छान लूँगी ताकि सारा पानी इसका निकल जाए। और मैंने एक ग्राइंडर जार लिया है, उसमें मैंने सारे पालक के पत्ते को ऐड कर दिया है और मैंने एक मुट्ठी के करीब धनिया की पत्ती, दो हरी मिर्च को ऐड करके हम इसे बिना पानी डालकर इसे ग्राइंड कर लेंगे। तो चलिए ग्रेवी की तैयारी कर लेते हैं। तो इसके लिए मैंने एक पैन में सरसों का तेल ऐड किया है और उसमें मैंने हाफ़ चम्मच के करीब जीरा और कुछ खड़े मसाले और हींग को ऐड किया है। अब मैंने बारीक कटी हुई प्याज ऐड किया है और उसमें मैंने टमाटो की प्यूरी ऐड किया है और इसे हम अच्छी तरह से भून लेंगे लगभग दो से तीन मिनट तक। तो मैंने यहाँ पर दो से तीन मिनट तक इसे भून लिया है और अब मैं इसमें कुछ मसाले ऐड करूँगी, जैसे कि नमक, हल्दी और एक चम्मच मैंने धनिया का पाउडर ऐड किया है और हाफ़ चम्मच के करीब काली मिर्च पाउडर, हाफ़ चम्मच के करीब कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर और हाफ़ चम्मच के करीब मैंने इसमें चिली फ्लेक्स ऐड किया है और अदरक लहसुन का पेस्ट भी मैंने ऐड किया है। इसे भी हम अच्छी तरह से भून लेंगे लगभग सात से आठ मिनट तक। हम इसे धीमी आंच पर भूनेंगे। मसाले जितने अच्छे से भूनते हैं, हमारी सब्ज़ी उतनी ही टेस्टी लगती है खाने में। तो यहाँ पर मैंने सात से आठ मिनट तक मसाले को बहुत अच्छी तरह से भूना है और देखिए हमारे मसाले में तेल सेपरेट दिखने लगा है। इसका मतलब कि हमारा मसाला बहुत अच्छे से भून चुका है। तो अब मैं इसमें पालक की प्यूरी को ऐड कर दूँगी। तो यहाँ पर मैंने सारे पालक की प्यूरी को ऐड कर दिया है और इसे मैंने लगभग दो से तीन मिनट तक अच्छी तरह से भूना है। और जब यह अच्छी तरह से भून जाए तो मैं इसमें जो हमारे दूध में मलाई आती है उसे मैं इसमें ऐड करूँगी। लगभग दो दो बड़े चम्मच मैंने इसमें ऐड किया है। तो मलाई मैंने फ्रिज में रखा था तो ये काफ़ी जम गई थी तो मैंने इसे अच्छे से मिक्स करके मैंने इसमें ऐड किया है और हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। और आप इसके जगह अमूल फ्रेश क्रीम भी ऐड कर सकते हो, उससे भी हमारी जो ये सब्ज़ी है काफ़ी टेस्टी बनकर तैयार होती है। तो हम इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अब हम इसका क्रीमी टेक्सचर बनाने के लिए एक चम्मच घी या बटर डालेंगे। घी या बटर डालना ऑप्शनल है, लेकिन इसका टेस्ट इससे बहुत ही अच्छा आता है। और अब हम इसमें अच्छी तरह से इसे मिक्स कर लेंगे।
तो यहाँ पर मसाले और पालक बहुत अच्छी तरह से भून चुके हैं तो अब मैं इसमें पानी ऐड कर दूँगी। आपको ग्रेवी जितनी गाढ़ी या पतली चाहिए, उस हिसाब से आप पानी की क्वांटिटी कम या ज़्यादा कर सकते हैं। यदि पराठा और नान के साथ आपको सर्व करना है तो आप इसमें पानी कम डालिए और अगर आपको राइस के साथ सर्व करना है तो आप इसमें पानी थोड़ा सा ज़्यादा डालिए। तो मैंने इसमें पानी ऐड कर दिया है और पाँच से सात मिनट तक इसे हम अच्छी तरह से ढक कर पकाएँगे। तो यहाँ पे मैंने कसूरी मेथी एक चम्मच के करीब ऐड किया है, इससे इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आता है। और अब मैं इसमें पनीर ऐड कर दूँगी। तो मैंने यहाँ पर पनीर को ऐड कर दिया है और आप चाहे तो पनीर को फ्राई करके भी ऐड कर सकते हो, पर मैं इसे डायरेक्टली ऐड कर रही हूँ। मैंने यहाँ पे ढाई सौ ग्राम पनीर लिया है। इसे तो पनीर डालने के बाद हमें इसे ज़्यादा नहीं पकाना है, लगभग दो से चार मिनट तक पकाना है और हम इसे धनिया पत्ती और गरम मसाला के साथ मिक्स करेंगे और हमारी ये रेस्टोरेंट स्टाइल पालक पनीर की सब्ज़ी बनकर तैयार है। तो इसके लिए हम एक तड़का लगाएँगे। तो तड़के में मैंने यहाँ पर दो चम्मच घी लिया है और इसमें मैंने एक चम्मच बारीक कटी हुई लहसुन और लाल मिर्च और कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर को ऐड किया है और हम इसे पालक पनीर में तड़का लगा देंगे। तो बहुत ही टेस्टी palak paneer ki sabji तैयार हो चुकी है और अगर आपको ये भी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना।